करें स्रीमती सूस्री मासूरी सवराज आधर्णिय अध्यक्ष जी मैं माननिय अनुराग धाकुर जी द्वारा प्रस्तोर राष्ट्रपटी अभिभाशन पर धन्यवाद प्रस्थाव का समर्थन करने के लिए आपके समक्ष उपस्तित कूँ अध्यक्ष जी मैं आपका और अपनी पार्टी का धन्यवाद करती हूँ कि इतने महत्वपूर्ण मुद्दे पर मुझे अपना मत रखने का अवसर मिला है अध्यक्ष जी ये राष्ट्रपटी अभिभाशन एतिहासिक है इसमें ये अभिभाशन एतिहासिक है और ये एतिहासिक इसलिए है अध्यक्ष जी क्योंकि इसमें एक दशक के मोदी सरकार की अद्वतियक कार्यों का चित्रन ही नहीं बलकि आने वाले स्वर्णेमकाल यानि विक्सित भारत के संकल्प का उद्गोश भी है मोदी जी की जनकल्यानकारी योजनाओं का असर और उनके विक्सित भारत के विजन के जो जनता का अगाद विश्वास था उसी के कारण से अध्यक्ष जी एंडिये को तीसरी बार जनता ने पूर्ण बहुमत का जनादेश दिया महा महीम राष्टपती जी ने अपने अभिभार्शन के पारिग्राफ तीन में जो कहा है आपके माध्यम से समक्ष के पूरे के पूरे सदन के समक्ष पुनह दहराना चाहूंगी 2024 का चुनाव नीती, नियत, निष्ठा और निर्णयों पर विश्वास का चुनाव रहा है मजबूत और निर्नायक सरकार में विश्वास शुशाशन, स्थिरता और निरंतर्ता में विश्वास इमानदारी और कड़ी मेहनक में विश्वास सुरक्षा और समृद्धी में विश्वास सरकार की गैरिंटी और डिलिवरी पर विश्वास विक्सित भारत के संकल्प में विश्वास मेरी सरकार ने दस वर्षों में सेवा और सुशासन का जो मिशन चलाया है ये उस पर मोहर है अध्यक्षी एक दशक में ये पहली बार ऐसी सरकार भारत में आई है जिसकी कथनी और करनी में अंतर नहीं है जो कहा वो किया भारा 370 हटाई जो कहा वो किया भग्द राममंदर का निर्मान किया जो कहा वो किया CAA लेकर आए जो कहा वो किया One rank, one pension लाए जो कहा वो किया Make in India की नीव रखी जो कहा वो किया पिछले दस वर्षों में मोधी सरकार ने भारत की अर्थिवेवस्था को इतना सशक्त करा है कि अध्यक्ष जी हम ग्यारवी सबसे बड़ी अर्थिवेवस्था की जगे मात्र एक दशक में विश्व की विश्विक पटल पर पाचवी सबसे बड़ी अर्थिवेवस्था बने और अध्यक्ष जी ये असा धारण पर स्थितियों में हुआ है पूरा का पूरा विश्व कोविड-19 की महमारी से जूज कर निकला है अभी भी विश्व के कई देश हैं जो युद्ध की अगनी में जुलस रहे हैं लेकिन भारत मोधी जी के नेत्रित में वेश्विक पटल पर तीसरी सबसे बड़ी अर्थ विवस्था बनेने के पत पर अग्रसर है हमारे मानने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी ने दो हजार से तालेस तक भारत को एक विक्सित राष्ट्र बनाने का एक संकल्प लिया है इस संकल्प के चार मुख्य स्तंब हैं पहला स्तंब युवाशक्ति दूसरा नारी शक्ति तीसरा किसान कल्यान और चोथा गरीब कल्यान अध्यक्ष्टी यदि आप युवाशक्ति की बात करते हैं तो किसी भी प्रकार का अवसर यदि आप भारत की युवाशक्ति के समक्ष प्रस्तोत करते हैं तो उस अवसर का लाव लेने क के लिए युवाशक्ती चूकती नहीं है शिक्षा के परियाप्त अवसर हुए इसके लिए मोधी सरकार ने एक दशक में साथ नए आयाइटी सोला नए ट्रिपल आयाइटी साथ नए आयाइम्स 15 आयाइम्स हॉस्पितल्स 315 मेडिकल कॉलोजेज और 390 नए विश्व विद्य याले स्थापित करें स्टैंडप इंडिया और स्टार्ट अटन्डिया के अगर हम बात करें तो इन दो योजनाओं के कारण अध्यक्ष जी देश का युवा जॉब सीकर की जगे जॉब क्रियेटर बना है इस जॉब क्रियेशन से वेल्ट क्रियेशन की तरफ वो अग्रसर और आप जैसे माननिये अनुराग ठाकुर जी ने भी सदन के समक्ष रखा, आज भारत स्टार्ट अप इको सिस्टम में विश्व की थर्ड लार्जिस्ट इको सिस्टम है, अध्यक्ष जी मुद्रा योजना में स्वर रोजगार के लिए, आप ये देखिए, 46 करोड ने 26 लाख करोड रुपे का रिण आसानी से लिया है, आज देश में 1,81,000 स्टार्ट अप कंपनिया हैं, जिसमें से 100 से अधिक युनिकॉर्ण्स हैं, पिछले 10 वर्षों में भारत Ease of Doing Business के इंडेक्स पे 142nd पोजिशन से 63rd पोजिशन पे पहुचा है, और पिछले 24 यानि 2000 से 2024 में ही भारत में कुल 990.97 बिलियन डॉलर्स का FDI आया है, जिसमें से अध्यक्ष जी 67% यानि 667.4, 110 बिलियन डॉलर्स मात्र पिछले एक दशक में अंडिय की सरकार में आया है, तोडे भारत has become a leader in the world of manufacturing, चाहे electronics हों, चाहे automobile हो, चाहे रक्षा उपकरण हो, भारत एक अग्रणी निर्माता के रूप में वेश्विक पतल पर उभर रहा है, और इस नई दुन्या में, Microchips are the new oil, semi-conductors और chip manufacturing की दुन्या में भारत कहीं पीछे ना छूट जाए, इसके लिए मोधी सरकार सवा लाख करोड़ रुपे का infrastructure पहले ही उदघाटित कर चुकी है, असम में 27,000 करोड का semi-conductor का plant भी बन रहा है, वो दिन दूर नहीं अध्यक्षी, जब chip manufacturing और semi-conductors की दुन्या में, भारत will be a global leader. प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी के नेत्रित्व में, भारत में बहुत ही transformative programs आये हैं, जैसे digital India, जैसे make in India, जैसे start-up India, इनके कारण भारत के युवाओं की entrepreneurial spirit को बहुत जादा प्रोचाहन मिला है, अब हम आते हैं, विकसत भारत के दूसरे स्तंभ पर, यानी नारीशक् हम सबने सुना है, कि चूले की रोटी का स्वाद बड़ा गजब है, लेकिन उस चूले की रोटी के स्वाद के चक्कर में, मेरे देश की मात्र शक्ती के फेपड़े jsजाते हैं, पहले जाती है, लकडी काखती है या लकडी बींदती हैं, गठरी सर पर लेकर आती है, 20 से 25 मिनिट लगते हैं चूला सुलगाने में लेकिन नरेंद्र मोधी जी ने 10 करोड से जादा उज्वला गैस कनेक्शन्स देके मात्र शक्ती को धुए की जिंद्धी से जाद हुए हमारे देश में हमारे देश में बचत की आदत हमारे देश में एक-एक को मात्रशक्ती ने सिखाई है आप सबको याद होगा वो नानी जो रामायन के पन्नों में पैसे चुपाती है वो दादी जो चीनी के जार में पैसे चुपाती है अरे उन चोरी के पैसों से कुलफी फलूदा खाने की मिठास ही अलग है लेकिन कितनी अचमबे की बात है अध्यक्षी जिस मात्रशक्ती ने देश को बचत सिखाई उनके पास बैंक अकाउंट ही नहीं थी नरेंद्र मोधी जी प्रधान मंत्री जनधन योजना के तहट देश की मात्रशक्ती को फॉर्मल बैंकिंग सेक्टर का उन्होंने उसे खिस्सा बना जी अध्यक्षी 50 करोड से अधिक बैंक के खाते खुले प्रधान मंत्री जनधन योजना में जिस में से 56% महिलाओं के खाते थे हमारे यशश्वी प्रधान मंत्री नरेंगर मोदी जी ने ये भी सुनश्चित करा कि महिलाओं के स्वरोजगार के लिए उनके पास आर्थिक सपोर्ट यानि फाइनाशल सपोर्ट की उपलबधता हो प्रधान मंत्री मुद्रा योजना के तहट कुल रिन जो संक्षन हुए ही उसमें से 69% महिलाओं के लिए संक्षन हुए है इसी तर स्टांड़ इंडिया के तहट अध्यक जी 84% रिन महिलाओं के लिए संक्षन हुए इंडिये सरकार ने एक करोड लखपती दीदी का जो टार्गेट रखा था सेल्फ हेल्फ ग्रूप मूव्मेंट के माध्यम से वो तो पहले ही लक्ष प्राप्ती हो गई है इसलिए मोधी सरकार ने अब ये लक्ष बढ़ा कर तीन करोड महिलाओं को लखपती दीदी बनाने का रखा अध्यक जी महिलाओं को सशक्त बनाने के उद्देश से प्रधान मंत्री जी लाए हैं नवो ड्रोन गीदी मेरे देश की बहन बेटियां अब ड्रोन पाइलेट पनेगी ना केवल इससे क्रिशी कार में आधूनिक तकनीक का इस्तमाल होगा लेकिन आपके देखिए सामाज क की सोच में भी अंतर पड़ेगा इस गोई तो नवी लेवरेज टिकनोलोजी फो मॉडनाइजेशन अफ अग्रेटियन एकॉनमी अव इंडिया बट अल्सो विल इंशॉर एक टिक्तॉनिक शिफ्ट इंड साइकॉलोजी आपके दो पहलों को छूती कृशी कल्यान और महिला महिलाओं का लेकन वास्तविक और असली सशक्तिकरन तब होता है जब वो नीति निर्मान में हिस्ता बनती है अध्यक्ष जी यहां पे कई सदस्य हैं यहां पे आदर्निया हरसिम्रत कौर जी भी बैठी हैं वो तो स्वैम इस बात की साक्षी हैं कि सोलवी लोक सभा में तब केति सुष्मा स्वराज ने राष्ट्रपती अभिभाशन के धन्यवाद प्रस्ताव के उन्मोधन के वक्त एक इच्छा प्रकट करी थी 33% महिला आरक्षन के लिए ताकि महिलाओं का राजनेतिक सशक्तिकरन हो सके अध्यक्ष जी मेना मन प्रफुलत हो उठता ये कहते हु कि प्रधान मंतरी नरेंग्र मोधी जी और उनकी सरकार ने सत्रवी लोकसभा में ही ये स्वप्न हकीकत में तब्दील कर देए अध्यक्ष जी अध्यक्ष जी अध्थारवी लोकसभा में सुश्मा स्वराज की दी हुई ये आखें नारी शक्ती वंदन अधिनियम को लागू होते इस सदन में देखेंगी और इस एतिहासिक पल की साक्षी बनेंगी विक्सित भारत का अगला स्थम्भ है किसान कल्यान अध्यक्ष जी अंडिये सरकार के लिए अनदाता देवतुल्य है और इसी लिए अंडिये सरकार ने इन देवतुल्य किसानों के लिए तीन लाख बीस हजार करोड रुपे पीम किसान सम्मान निधी के तहट पहले ही वित्रित कर दी है नई सरकार जैसे ही आई पहला सबसे बड़ा निर्णे हमारे यशश्वी प्रधान मंतरी श्री नरेंदर मोधी जी ने लिया 9.26 करोड किसानों को 20,000 करोड रुपे ट्रांसफर करने का एंड ये सरकार ने किसानों की आए बढ़ाने के लिए MSP में रिकॉर्ड बरहुत्री करी है और्गानिक फार्मिंग, कोल स्टोरेज, क्रिशी आधारत उद्योग, देरी और मत्य पालन में आधारत उद्योग को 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 भी प्रोचाहित करा गया है ग्रामीन सडक योजना के तहट तीन लाख बीस हजार किलोमीटर से ज़ादा सडके बनाई गई गई विक्सित भारत का चोथा और सबसे महतपूर्ण स्तंब है गरीब कल्यान अध्यक्ष जी, प्रधान मंत्री गरीब कल्यान योजना विश्व में सबसे बड़ी समाजिक कल्यान योजना साबित हुई है इसमें 81 करोड से जादा लोगों को मुफ्त खाद्यान की सामगरी यानि मुफ्त राशन देकर मोदी जी ने खाद्य और पौशन की सुरक्षा सुनिश्चित करी है जब हम देश की अर्थ विवस्था की गाथा गाते हैं तो वो रेड़ी पत्री वालों के बिना अधूरी है नरेंद्र मोदी जी ने PM स्वन धी के तहत सक्तर लाग से ज़ादा रेड़ी पत्री वालों यानि स्ट्रीट वेंडर्स को 11,000 करोड का रिन बिना ग्यारंटी के मुहिया करवाया है अध्यक्ष जी जिनकी ग्यारंटी कोई नहीं लेता उनकी ग्यारंटी लेते हैं नरेंद्र मोदी हर व्यक्ति का एक श्वपन होता है कि अपनी पकी एक छथ हो PM आवास ग्योजना के तहट इंडिये की सरकार ने इस खाब को हकीकत में बदला है 4 करोड से जादा पक्के मकान इस देश के गरीब को दिये गए हैं और अब PM आवास ग्योजना के तहट 3 करोड और पक्के मकान बनाने का संकल्प लिया गया है आई उश्मान भारत के तहट 55 करोड से जादा लाभार्जियों को मुफ्त इलाज मिला है लेकिन आने वाला जो भवश्य है वो बहुत ही स्वढ़ने में अध्यकजी एक वक्त आता है हर युवा की जिंदगी में जब उस उम्र के पड़ाव में आपके माबाप आपके बच्चे बन जाते हैं और आप अपने माबाप के माता पिता हर युवा को हर वक्त चिंता रहती है माबाप के इलाज की आयुश्मान भारत में सत्तर बरस के हर वरिष्ट नागरिक को और ट्रांसजेंडर कम्यूनिटी को भी इसमें लाभार्तियों की श्रेणी में अब इंडिये की सरकार लाईगी कितनी राहत की बात है इस देश का युवा भी अब सास ले सकता है कि पांच लाख रुप्या सालाना माबाप की हेल्थ की प्रती सरकार मुहिया करवानी वाली है पीएम सूर्य घर एक ऐसी फ्यूटरिस्टिक योजना है जहां पर आपके घरों के छटों पर सोलर पैनल्स लगाकर भगवान सूर्य नारायन की उर्जा को के माध्यम से मुफ्त बिजली बनाई जाएगी और अध्यक जी मुफ्त बिजली से भी बेहतर है कि वो जो बची हुई बिजली है एक्सेस बिजली आप ग्रिड पर बेच कर एक नई इंकम का सोर्स एक नया आयका सोर्स भी होगा लेकिन मोदी सरकार अलग है अध्यक जी केवल नीति निर्माण ही नहीं करती केवल योजनाई ही नहीं बनाती केवल उन योजनाओं का लाब जन्चन तक नहीं पहुचाती लेकिन वो लाब सुनिश्चत हो लास्ट माइल डिलिवरी हो उसके लिए विक्सित भारत संकल्प यात्रा भी निकालती है, अध्यक्षी मोधी की गैरंटी की गाड़ी आपके दर्वाजे आती है, जनता के दर्वाजे आती है, सभी सरकारी योजनाएं एक ही छत के नीचे है, आपको आधारकात बनाना है, काउंटर वही है, पीम स्वानी धी चाहिए, काउंटर वही है, आप गवर्नन्स के साथ साथ accessibility to that good governance मोधी सरकार सुनिश्चित करती है एक अच्छी सरकार जो आए आपके द्वार अध्यक्षी सरकारे आई और सरकारे गई गरीबी हटाओ गरीबी हटाओ केवल एक चुनावी जुमला बनकर रह गया था लेकिन यशर्श्वी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी ने सुनिश्चित करा पचीस करोड़ लोगों को मल्टी दिमेंशनल गरीबी के रेखा से उभाट आज का दिन एक बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है अध्यक्षी मैं श्वय में एक वकील हूँ और खुद अपने व हम वकीलों की फ्रटर्निटी में उत्साह का माहौल लाने वाली है क्यूंकि एक जुलाई से भारत में भारतीय न्याई संगता लागू हो रही है पहले के कानून ब्रिटिश राज की गुलामी की बेडियां थे जो हमारी न्याई प्रणाली को जकड़े हुए थे पहली बार भारत में एक ऐसी दंड प्रणाली आ रही है जिसका धे न्याई होगा क्यूंकि अध्यक्ष जी जब कोई ऐसा कानून विलाईती हुकूमत बनाती है तो उसका उद्देश न्याई नहीं होता उसका उद्देश दमन होता है क्यूंकि वो चाहती है कि उसके हुकूमत बरकरार रही लेकिन पहली बार देश में भारत ये दंड प्रणाली आएगी जिसका धे न्याई होगा न्याई को प्राथमिक्ता देगी और हमारे यां कहते हैं Maysон made justice delayed? Is justice denied? ये वो criminal system होगा लॉस का जो एक expedience ही लाईगी एक तेजही लाईगी भारत के criminal justice system न Adm एघगे और का मम्स परी पराध में निया हमें भारत रहा ६हात में न्याई है मतलब है At the heart of these laws is not only deterrence of law and punishment but also a sense of reformation इन सभी transformative, futuristic, path-breaking कारणों के कारण ही भारत ने NDA की सरकार को तीसरी बार पूरा प्रहमत दिया पर अध्यक्ष जी विपक्षी गचबंदन ऐसा प्रदर्शत करता है जैसे कि नाराइनी सेना इनके पाले में खड़ी है पर अध्यक्ष जी इतना जरूर कहूंगी, क्रिश्न तो कर्म के कायल हैं, इसलिए उनका आशिरवाद तो नरेंद्र मोधी जैसे कर्मयोगी पर पुना बरसा है विपक्ष चाहे ये दिखाने का प्रयास करे कि स्वैम अक्षोईनी सेना उनके पास अध्यक्ष जी बहुत चौकाने वाली बात है कि वो विपक्ष जिसने आपात काल लगाने का अधर्म करा वो विपक्ष जिसने भारत के सम्विधान का गला घोटने का अधर्म करा जिसने इस देश के लोकतंत्र की हत्या करने का अधर्म करा वो विपक्ष जिसके गटबंधन के सदस्य आज भी दिल्ली में एक constitutional crisis create करते हैं क्योंकि वो अपनी जिद पे अड़े हुए हैं कि वो अपनी सरकार जेल से चलाएंगे क्यों क्योंकि वो सक्ता के मुह में मदमस्त हैं और दिल्ली उनके इस मुह से तरस्त है अध्यक्ष जी बड़ी अजीब बात है दिल्ली आज पानी के लिए तरस रही थी एक बारिश हो गई तो पानी से तरस्त हो गई लेकिन ऐसा लगता है कि विपक्षी गडबंदन में या आम आदमी पार्टी में एक आपातकाल और एक आकाल पड़ा हुए है competence का और talent का और इसी लिए मानिनिय मुख्यमंतरी अरविंद केजरिवाल जी मुख्यमंतरी की seat को जकड़ कर बैठे है मैं पूछना चाहती हूँ ऐसा विपक्ष जो policy paralysis का धर्म करता है जो lack of governance का अधर्म करता है वो धर्म की बात करकर इस सदन में कैसे आड़े आ सकता है जब ये सदन emergency की resolution पास करना चाहता है emergency का खंडन करते हैं अध्यक जी मुझे एक प्रसंग याद आता है महाभारत में युधिश्टर को जब अकर्मनत अग्रसित कर गई तो वो पितामभीश्म के पास करें पितामभीश्म ने युधिश्टर जी को सुषासन के कई सूत्र दी लेकिन एक मूल मंत्र भी दिया और वो मूल मंत्र था यतो धर्मस्य ततह कृष्णव यतो कृष्णस्य ततो धर्मः जहां धर्म हैं वहां कृष्ण हैं जहां कृष्ण हैं वहां विजय है अध्यक जी धर्म तो नरेंद्र मोदी जी के ही पाले में खड़ा है लोक तंत्र में मतदाता देवतुल्य होता है छे दशक में तीसरी बार लोक तंत्र में भारत के देवतुल्य मतदाता ने विजय श्री का आशीरवाद अध्यक्ष जी ये विपक्ष की राजसी मानसिक्ता को परिलक्षित करता है अध्यक्ष जी हम तो सत्ता पक्ष में होकर भी सेवा पर्मो धर्मो वाले हैं राष्ट सर्वो परिवाले हैं हम तो हमारे तो यशच्पी प्रधान मंत्री भी अपने आपको देश का प्रधान सेवक कहते हैं अध्यक जी हमारे तो राजा राम है, धर्म हमारा काम है, जबते तो हम मा भारती का नाम है, इसलिए तो नरेंद्र मोदी के सामने फेल बाकी सारे तमाम है। करते हुए, विकसत भारत के संकल्प को सिध्धी तक लेकर जाएगी, एंडिये की ये सरकार मुझे ये पूर्ण विश्वास है, लेकिन मैं साथ में ये आशा भी करती हूँ, कि ये सदन एक जोट होकर उस संकल्प को सिध्धी तक ले जाने में मदद अवश्य करेगा, अध्य करते हैं।